तो 36 गड़ में आप सबी स्टूडेंट्स को बताना चाहता हूं, 36 गड़ में आने वाली सबसे बड़ी भरती के बारे में, आने वाली सबसे बड़ी अपकमिंग न्यू गवर्मेंट जाब एकंसिस 2023 के बारे में, 36 गड़ में 13352 पर नए सिक्षक की भरती परिक्षा 2023 होने वाला है, सिक्षक भरती परिक्षा को लेकर इस समय सबसे बड़ी अपडेट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज, सबसे बड़ी भरती 2023 निकल कर आ रहा है, और इसमें पोश्ट जो होगा, वो 13352 पर भरती होगा, और आपको मैं बता देना शाता हूं कि 13352 नए सिक्षकों की भरती, नए गवर्मेंट जाब विकेंसिस, डेफिनेटली बहुत ही बड़ी भरती है, सबसे बड़ी भरती है, और सबसे में इंपोर्टेंट है, यह आपका सीधी भरती है, सीधी भरती का प्लस पॉइंट यही रहता है कि सिर्फे की बार आपको एक्जाम्स दिलाना है, अगर रिटान एक्जाम्स यह होगा, प्रारम भी क्लिखित भरती परिक्षा, उस एक्जाम्स को अगर आप क्वालिफाई कर लेते हैं, मतलब आपका कॉम्पेडिसन्स एक्जाम्स हो पाएगा, और इसमें किसी भ उतिताती तरह से ऐसी कोई भी दिकत नहीं है, इसमें इंटर्वी क कोई भी प्रॉबलमस आपको फेस करना नहीं पड़ेगा, इसमें इंटर्वी आपका नहीं होने वाला, और 13352 ने सिक्शकों के भरती, आप ऐसे हर एक स्टुड़न्ट के सपनों को, आप ऐसे हर एक स्ट किस तरह से प्रिपरेशन करने किस तरह से हार्ड वर्क करने जिससे कि आपको कम्याभी मिल पाए जिससे कि आपको सफलता मिल पाए जिससे कि आपके सपने जिससे कि आपके ड्रिम जो है और आपके ख्वाब जहें पूरे हो पाएंगे complete जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाल है तो वीडियो को please last अदक जरूर देखे तभी आपको complete जानकारी मिल पाएगा अगर हम बात करें 13352 नए सिक्षक भरती परिक्षा 2023 के बारे में तो सिक्षक भरती ब्रेकिंग नीज है 13352 नए भरती परिक्षा के बारे में देखो जो टीचर्स का जाब होता है सिक्षक भरती परिक्षा जो होता है वो काफी जादा होगे कि हमारा सेलेक्षन कहां से हो पाएगा इतने स्टुडेंट्स को बीट करके हम आगे कहां से बढ़ पाएंगे हम जो है सर्वाइब कहां से बढ़ कर पाएंगे क्योंकि कॉम्पीडिसन बहुत जादा है आपको यह चीज मैं क्लियर उसे कह देना चाहता हूं कि आपको कॉम्पीडिसन के बारे में सोचने नहीं है कि कितने कॉम्पीडिसन के बारे में सोचने इनके बारे में जानना आपका काम नहीं है आपको सिर्फ अपने बारे में सोचने खूद के बारे में सोचने कि आप किस तरह से पढ़ाई करोगे आप कितना पढ़ाई करोगे यह कर रहा है या कौन कितना पढ़ाई नहीं कर रहा है जिर्फ अपना देखो अगर आप अपना देखोगे अपने बारे में सोचोगे खुद के बारे में सोचोगे तो येकिन मानों आप इसे खरेक स्टूडेंट्स अपने जिंदेगी में बहुत जाद आगे बढ़ सकते हों में कितना देखने को मिल पाएगा तो 13359 सिख्षक भरती परिक्षा में अगर आप अवेधन करना चाहते हैं न्यूटीचर्स भरती परिक्षा के लिए यदि आप फॉर्म फिल अप करना चाहते हैं तो इसके लिए qualification आहीं चाहिए है गोह न चाहिए डिघृ बीना डिग्री कंप्लीट किये बीना के शिट्रो सेथाथ बनना चाहते हैं उडिछुस नियुकर तरह से अपका बार भी पाफ रहता है किसी तरह से शिक्षक बनने के लिए कम से कम आपका घ्रेजौस कॉम्प्लिट होना चाहिए और ग्रेजौस के इलावा आपका ढशार जो या फिर आपका डिलीं होना चाहिए या फिर आपका जो यह टेट एक्जाम्स होना चाहिए तो बी एड डी एलेड या टेट एक्जाम्स इन में से कोई भी हो चलेगा तब ही आप इसके लिए इलिजीबल हो पाएंगे तो ही आप इस भर्दी परिक्षा के लावे दन कर सकते हैं फॉर्म फिल अप कर पाएंगे वरना किसी भी तरह से आप जो है सिख्चक भर्दी परिक्षा के लिए आप इदर नहीं कर सकते हैं सिख्चक बनने के लाप जो ही किसी भी तरह से capable जो है आप नहीं होंगे तो जितना ज्यादा होश है कि आपको तैयारी के उपर फोकस करना है जितना ज्यादा होश है कि आपको पढ़ाई के उपर preparations करना है अच्छे से hard work करना है और जितना ज्यादा hard work होगा जितना ज्यादा preparations होगा, देखो जितना जादा महनत होगा ना, इतने ही जादा देन सफलता जो है मिल पाएगा, और आप सिफ़ उपहोगे मुझे सफलता मिल जाय या मेरे सबने पूरे हो पाई या मेरे dreams पुरे हो पाए, तो ये यह पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि बीना महनत कि किशी को भी कुछ भी नहीं मिलता है तो यदि आपको भी शफलता चाहिए यदि आपको भी अपने ख्वाब को यदि आपको भी अपने ड्रिम्स को पूरा करना है तो उसके लिए महनत आपको आज करना होगा तो 36 गड में 13352 नए सिख्षों की भरती निव टीचर वे कैंसिस काफी अच्छी भरती हैं ब्रेकिंग नूज हैं आप ऐसे हर एक स्टुडेंट के लिए तो तैयार ही अच्छा से करना कंसिस्टेंसी को बस मेंटें करना कंसिस्टेंसी इसी वज़ाइसे बोलता हूं कि अग अभी भी आपको लगे कि यह भरती परिक्षा हम से क्वालिफाइ नहीं हो पाएगा यहां फिर हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे लेकिन जब आप कंसिस्टेंट रहेंगे रेगुलर रहेंगे जब कोई भी चीज में आप जो है डेवाइडे जो है रेगुलर वर्क करोगे रेगुलर महनत कर करोगे तब जाके उसमें वो कामयाबी तब जाके उसमें वो शफलत आपको जो है तब जाके करें वो कामयाबी आपको जो है मिले गा है ऐसे अगर आप सी सोचोगे तो सोचने से कोई भी कामयाबी या सोचने से किसी भी तरह से सफलत है या सोचने से किसी भी तरह से में सच करने के लिए उसको रियालेटी में एक्जिक्यूट करने के लिए आपको कोशिश करना है उसके लिए मेहनत करना है उसके लिए हार्ड वर्क करना है तो जितना जादा होशा के हार्ड वर्क करो जितना जादा होशा के पढ़ाई करो जितना जादा होशा के परिपरेश करोगे उतने ही ज्यादा आपके लिए बेस्ट होगा क lobby सुच्छ भरती परिक्षा कि एक्जाम की च्टेडी प्रिप Assel सब और जिन्दगी यही है, आपको कभी भी रूखना नहीं है, बस चलते जाना है, आपको सिर्फ काम्यावी के बारे में सोचना नहीं है, आपको काम्यावी को पाने के लिए hard work करना है, देखो हर एक चीज मुम्किन है, हर एक चीज जो है आसान है, हर एक चीज possible है, अगर आप उ उसके लिए महनत करो तो, अगर आप उसके लिए preparations करो तो, वरना कोई भी चीज हो, जो आपको आसान सा लगे, वो भी चीज जो है, नामुमकिन सा, लगने लगता है कि, अगर आप कोशुश नहीं करोगे तो, अगर आप महनत नहीं करोगे तो, इसलिए जिन्दगी में महनत हमेशा जारी रखना है आने वाला जो वक्त होगा या आने वाला जो टाइम होगा या फिर आने वाला जो समय होगा ना वाज से कहीं ज्यादा बहतर होगा तो आने वाले टाइम या आने वाले समय या आने वाले वक्त को आज से कहीं ज्यादा बहतर बनाना है तो उसके लिए ह तब जाके वो सकसेस तब जाके वो कामियाबी आपको मिलने गा थाइंक यू सो माच वीडियो देखने के लिए वीडियो पसंद आये तो प्लीज वीडियो को लाइक करना चैनल पर ना है तो चैनल को सब स्क्राइब कर लेना साथ में बेल नोटिफिकेशन को अंड करके रख जादा जादा शेयर करो थैंक यू